हेलो फ्रेंड्स, आज हम डिस्कस करेंगे Child Development and pedagogy यानी बालविकास एवं शिक्षा शास्त्र के Practice Series तीसरे पर, यानी आज यह कैसरा Practice Series है, तीसरा है। अगर आप हमारे Practice Series पहले और दूसरे को ना देखे हों तो उसकी लिंक हम आपको डिस्क्रिप्शन में दे दे रहे हैं, आप उसे जाके देख लीजिएगा। और आई बटन पे जो ऊपर आई बना है वहाँ पर भी उसकी लिंक दे देंगे, आप उसे जाके देख लीजिएगा। तो चलिए दोस्तों, बालविकास एवं प्रैक-, बालविकास एवं शिक्षा शास्त्र के Practice Series तीसरे के पहले प्रश्न की ओर चलते हैं। ठीक है, पहला प्रश्न है, विद्यार्थियों से प्रतिक्रिया प्राप्त करने का आदर्श परीक्षा समय डैश के सही अनुपात में होना चाहिए। तो किस में होना चाहिए दोस्तों? प्रश्न का कठिनाई स्तर, प्रश्न का कठिनाई स्तर, राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा, प्रश्न का कठिनाई स्तर। इसकी व्याख्या को देख लेंगे दोस्तों, हम सभी प्रश्नों की व्याख्या को जरूर देखेंगे क्योंकि व्याख्या में उससे संबंधित और फैक्ट मिल जाते हैं। ठीक है, इसलिए हमारी हर प्रश्न की व्याख्या महत्वपूर्ण हो जाती है। विद्यार्थियों से प्रतिक्रिया प्राप्त करने का आदर्श प्रतीक्षा समय प्रश्न कठिनाई स्तर के सही अनुपात में होना चाहिए, प्रश्न कठिनाई का स्तर के सही अनुपात में होना चाहिए। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर दूसरा, क्वेश्चन नंबर दूसरा है, मान लीजिए आप विद्यालय शिक्षा बोर्ड के अध्यक्ष हैं। आप अपने अधिकार क्षेत्र के अंतर्गत आने वाले विद्यालयों की शिक्षा की संपूर्ण गुणवत्ता को सुधारने के लिए क्या योजना बनाएंगे? इस प्रकार का प्रश्न डैश का एक उदाहरण, इस प्रकार का प्रश्न कैसा उदाहरण है? तो दोस्तों उच्च स्तरीय अपसारी का उदाहरण है। अब हम डिस्कस करेंगे इसकी व्याख्या पर। अब व्याख्या बहुत शानदार है। ठीक है, तो व्याख्या है, विद्यालय शिक्षा बोर्ड का अध्यक्ष होने के नाते हमें एक उच्च स्तरीय अपसारी चिंतन की आवश्यकता है ताकि अपने अधिकार क्षेत्र के अधीन आने वाले विद्यार्थियों के शिक्षा की संपूर्ण गुणवत्ता को सुधारने के लिए विद्यालयों के प्रणा-, विद्यालयों के कार्य प्रणालियों को रचनात्मक ढंग से संचालित कर सके तथा उसमें आने वाले व्यवधानों को अपनी बुद्धि, बुद्धि विवेक से सार्थक रूप से दूर कर सके। ठीक है, अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर तीसरा है, यहाँ आपको दिख नहीं रहा है, क्वेश्चन नंबर तीसरा है, सीखने डैश आकलन, आकलन और अनुदेशन के बीच के दृढ़ीकरण द्वारा सीखने को प्रभावित करता है। यानी यहाँ जगह भी डैश है और यहाँ जगह भी डैश है, तो दोनों जगह क्या भरना है आपको। क्वेश्चन नंबर तीन में यहाँ जगह क्या है, क्या होना चाहिए और यहाँ जगह। तो दोस्तों पहले ज-, पहले खाली पहला जो खाली स्थान है वहाँ जगह के लिए हो जाएगा, ठीक है, के लिए, और दूसरे खाली स्थान पर हो जाएगा संबंधा, यानी इसका स्टेटमेंट हो जाएगा सीखने के लिए आकलन, आकलन और अनुदेशन, अनुदेशन के बीच संबंधा के दृढ़ीकरण द्वारा सीखने को प्रभावित करता है। ठीक है, इसकी व्याख्या है, देखना जरूरी है। सीखने के लिए आकलन को निर्माणात्मक आकलन भी कहा जाता है। इस प्रकार के आकलन का मुख्य प्रयोजन छात्रों को वह रचनात्मक प्रतिक्रिया प्राप्त करने में सक्षम बनाता है जो उन्हें बेहतर सीखने और प्रभावी प्रगति करने में उनकी मदद करेगी। यह खास तौर पर शिक्षक द्वारा दी जाती है। इसीलिए सीखने के लिए आकलन, आकलन और अनुदेशन के बीच संबंधों के दृढ़ीकरण द्वारा सीखने को प्रभावित करता है। तो हमारे तीसरे प्रश्न का आंसर हो गया ऑप्शन सी, के लिए और संबंधा। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर है हमारा दोस्तों चौथा। चौथा नंबर क्वेश्चन है, आंतरिक रूप से अभिप्रेरित विद्यार्थी, आंतरिक रूप से अभिप्रेरित विद्यार्थी के लिए बाह्य पुरस्कार और उसकी प्रेरणा को बनाए रखने के लिए पर्याप्त नहीं है। राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा क्वेश्चन नंबर चौथे का। इसकी व्याख्या यही है जो हमने बताया है। अब हम क्वेश्चन नंबर पाँच की ओर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर पाँच है दोस्तों, सतर सतत और व्यापक मूल्यांकन की योजना में व्यापक शब्द डैश के अलावा निम्नलिखित के द्वारा समर्थित किया जाता है। तो क्या समर्थित किया जाता है दोस्तों? समर्थित किया जाता है, यह किसका सिद्धांत है पूछा है। ठीक है दोस्तों, तो यह दोस्तों यह सिद्धांत हो जाएगा जेपी गिलफोर्ड का बुद्धि संरचना संरचना का सिद्धांत। यह कैसा सिद्धांत है? जेपी गिलफोर्ड का बुद्धि संरचना का सिद्धांत है। क्वेश्चन नंबर पाँच का राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। ठीक, यह क्वेश्चन बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, इसको एक बार फिर से देख लीजिए। सतत और व्यापक मूल्यांकन की योजना में व्यापक शब्द डैश के अलावा निम्नलिखित शब्द किसके अलावा निम्नलिखित के द्वारा समर्थित किया जाता है? तो जेपी गिलफोर्ड का बुद्धि संरचना का सिद्धांत के द्वारा। इसकी व्याख्या है, आप इसको इग्नोर नहीं करना है आपको। देखिए, सतत और व्यापक मूल्यांकन की योजना में व्यापक का अर्थ है कि इस योजना में छात्रों की वृद्धि और विकास के शैक्षिक तथा सह शैक्षिक दोनों ही पक्षों को शामिल करने का प्रयास किया जाता है। चूँकि क्षमताएं, मनोवृत्तियां और अभिरुचियां अपने आप को लिखित शब्दों में के अलावा अन्य रूपों में प्रकट करती हैं, अतः यह शब्द विभिन्न साधनों और तकनीकों के अनुप्रयोगों अनुप्रयोग के लिए उपयोग किया जाता है। इसीलिए जेपी गिलफोर्ड ने बुद्धि संरचना सिद्धांत को सिद्धांत जो कि बुद्धि को सही परिभाषित कर पाती है, यह व्यापक शब्द के सार्थक नहीं है। ठीक है, यह हो गया इसकी व्याख्या इस प्रश्न की। अब हम अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर है छः।
कक्षा कक्ष में शिक्षक और विद्यार्थी किस प्रकार के जेंडर को डैश करते हैं, यह सीखने के वातावरण है। तो यहाँ भी खाली स्थान को भरना है, तो हो जाएगा रूपांतरित और को क्षुब्ध करता है। तो इसका उच्चारण मतलब इसका पूरा सेंटेंस क्या हो जाएगा, कक्षा कक्ष में शिक्षक और विद्यार्थी किस प्रकार जेंडर को रूपांतरित करते हैं, यह सीखने के वातावरण को क्षुब्ध, यह सीखने के वातावरण को क्षुब्ध बनाता है। ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर छः का। इसकी व्याख्या यही है जो हमने बताया। क्वेश्चन नंबर सात है, उपलब्धि अभिप्रेरणा है, किसकी अभिप्रेरणा है? तो इसका जो सेंटेंस है दोस्तों, इसका क्या होगा राइट आंसर क्वेश्चन नंबर सात का? अब उपलब्धि, उपलब्धि का राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों चुनौतीपूर्ण कार्य करने पर डटे रहने की प्रवृत्ति उपलब्धि होती है। ठीक है, यहाँ इसकी परिभाषा लिखी है, उपलब्धि व्यक्ति को अभिप्रेरित करती है, इस अभिप्रेरणा से व्यक्ति में चुनौतीपूर्ण कार्य करने पर डटे रहने की प्रवृत्ति विकसित होती है। इस तरह से क्वेश्चन नंबर सात कंप्लीट हुआ। अब है क्वेश्चन नंबर आठ, विज्ञान के प्रयोगों में सामान्यतः लड़के उपकरणों का नियंत्रण अपने हाथों में लेते हैं और लड़कियों से आंकड़ों को रिकॉर्ड करने अथवा बर्तनों को धोने के लिए कहते हैं। यह प्रवृत्ति किसको दर्शाता है? यह प्रवृत्ति किसको दर्शाता है? तो यह दर्शाता है दोस्तों पुरुष और स्त्री की रूढ़बद्ध भूमिकाएं विद्यालय से भी होती हैं। यही इसका राइट आंसर हो जाएगा। यहाँ पर इसकी व्याख्या है, विज्ञान के प्रयोगों में सामान्यतः लड़के उपकरणों को नियंत्रण अपने हाथों में लेते हैं और लड़कियों से आंकड़े रिकॉर्ड करवाते हैं। यह प्रवृत्ति यह दर्शाती है कि पुरुष और स्त्री की रूढ़बद्ध भूमिकाएं विद्यालय से भी होती हैं। ठीक, अब हमारा इस सीरीज Practice Series तीसरे का अगला क्वेश्चन है, सीबीएसई द्वारा प्रस्तावित समूह परियोजना गतिविधि डैश के एक सशक्त साधन है। तो सामाजिक भागीदारी को सुगम बनाने का एक सशक्त साधन है। इसकी व्याख्या देखेंगे, यही व्याख्या होगी इसकी। ठीक, अब क्वेश्चन नंबर दस है, रेवन का प्रोग्रेसिव मैट्रिसेज परीक्षण डैश परीक्षण का उदाहरण है। तो किसका, किस परीक्षण का उदाहरण है? तो संस्कृत मुक्त बुद्धि लब्धांक का उदाहरण है। ठीक है, अब हम अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं, क्वेश्चन नंबर ग्यारह।
निम्नलिखित में से कौन सा सिद्धांत पाठ्य योजना में शामिल नहीं है? तो दोस्तों योजना की दृढ़ता, योजना की दृढ़ता पाठ्य योजना में, पाठ्य योजना के सिद्धांत में शामिल नहीं है। अब हम अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर है, काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है पर बड़ा है, इसको देखेंगे, ठीक है। क्वेश्चन नंबर बारह है, निःशुल्क एवं अनिवार्य शिक्षा का अधिकार 2009 में अनिवार्य शब्द, अनिवार्य शब्द 2009 में अनिवार्य शब्द का अर्थ, अनिवार्य शब्द का यहाँ पर अर्थ पूछा है। तो यहाँ पर अनिवार्य शब्द का अर्थ हो जाएगा दोस्तों, उचित सरकारें दाखिलें उपस्थित और प्रारंभिक शिक्षा का, प्रारंभिक शिक्षा की पूर्णता को सुनिश्चित करेगी। और राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा, ठीक है। इसकी व्याख्या है, निःशुल्क एवं अनिवार्य शिक्षा का अधिकार 2009 में अनिवार्य शब्द का अर्थ है उचित सरकारें दाखिले उपस्थित और प्रारंभिक शिक्षा की पूर्णता को सुनिश्चित। कुल मिला के जो हमने बताया वही आंसर हो गया, उसकी व्याख्या भी होगी। अब चलेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर तेरह, अधिगमकर्ता का स्वनियमन का क्या अर्थ है? अधिगमकर्ता, अधिगमकर्ता का स्वनियमन का क्या अर्थ है? तो दोस्तों अपने सीखने का स्वयं अनुवीक्षण करने की योग्यता, ठीक है, राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखेंगे, क्वेश्चन नंबर है, क्वेश्चन नंबर है चौदह, मैडम चाय खाती हैं वाक्य कैसा है? मैडम चाय खाती हैं वाक्य कैसा है? ठीक है, तो इसका राइट आंसर हम बता दें आपको, वाक्य विन्यास की दृष्टि से सही है लेकिन अर्थ विज्ञान की दृष्टि से गलत है। राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। मैडम चाय खाती हैं वाक्य, वाक्य विज्ञान की दृष्टि से सही है लेकिन अर्थ विज्ञान की दृष्टि से, अर्थ विज्ञान की दृष्टि से गलत है। मैडम चाय खाते हैं यह विज्ञान, वही तो आंसर हुआ, ठीक है। अब अगले क्वेश्चन की ओर चल रहे हैं। क्वेश्चन नंबर पंद्रह, सीखने के सिद्धांतों के संदर्भ में स्कैफोल्डिंग की ओर संकेत करता है। सीखने के सिद्धांतों के संदर्भ में स्कैफोल्डिंग की ओर संकेत करता है, तो क्या संकेत करता है? सीखने में वयस्कों द्वारा अस्थायी सहयोग। राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, ठीक है। अब हम अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर सोलह। दोस्तों यह प्रैक्टिस सेट है, ज़्यादा व्याख्या जानने करने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ क्वेश्चन, उसका आंसर और उसकी व्याख्या, बस, ज़्यादा कुछ बोलने की ज़रूरत नहीं है। एक महिला ने भोजन प्राप्त करने के लिए अपने बच्चे को बेच दिया, इस खबर को इस खबर को यहाँ पर हो जाएगा, पदानुक्रमित आवश्यकताओं का सिद्धांत के आधार पर अच्छी तरह समझा जा सकता है। ठीक है, यही राइट आंसर हो जाएगा। यहाँ डैश के हिसाब, डैश के जगह पे पदानुक्रमिक आवश्यकताओं का सिद्धांत के आधार पर अच्छी तरह समझा जा सकता है। राइट आंसर ऑप्शन डी। यहाँ पर इसकी व्याख्या जरूर देखना है। एक महिला ने भोजन प्राप्त करने के लिए बच्चे को बेच दिया। वह यह मैस्लो द्वारा दिए गए सिद्धांत पदानुक्रमित आवश्यकताओं के सिद्धांत को सिद्ध करता है, जिसके अनुसार दैहिक मांगों को व्यक्ति सबसे ऊपर रखता है, जिसमें भोजन, पानी आदि आते हैं। उसके बाद अन्य मांगों जैसे सुरक्षा की मांग, सामाजिक मांग, सम्मान मांग, आत्मानुभूति मांग आता है। ठीक है, अब हम क्वेश्चन नंबर सत्रह की ओर चलेंगे। क्वेश्चन नंबर सत्रह है, बुद्धि लब्धांक के आधार पर विभिन्न समूहों में विद्यार्थियों का वर्गीकरण उनकी स्वगरिमा को है और उनके शैक्षणिक निष्पादन को डैश है। तो यहाँ पर दोनों जगह भरना है। तो यहाँ गरिमा को घटाता है और उनके शैक्षणिक निष्पादन को निष्पादन को प्रभावित नहीं करता है। कुल मिला के क्वेश्चन नंबर सत्रह का राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। ठीक, अब हम क्वेश्चन नंबर अठारह की ओर चलेंगे। जॉन ड्यूई द्वारा समर्थित लैब विद्यालय के उदाहरण हैं। जॉन ड्यूई द्वारा समर्थित लैब विद्यालय के उदाहरण हैं, तो किसके हैं? प्रगतिशील विद्यालय के उदाहरण हैं। राइट आंसर ऑप्शन डी। इसकी व्याख्या को जरूर देखना है। जॉन ड्यूई द्वारा समर्थित लैब विद्यालय प्रगतिशील विद्यालय का उदाहरण है। इनके अनुसार इस तरह के विद्यालय में प्रयोगों के द्वारा, चलचित्रों के द्वारा तथा लैब के माध्यम से भविष्य के लिए शैक्षिक भविष्य के लिए शिक्षक तैयार किए जाते हैं। ठीक, अब हम क्वेश्चन नंबर उन्नीस देखेंगे। काफ़ी शानदार है, बहुत ही खतरनाक प्रश्न है, इसको ध्यान देना है। लॉरेंस कोहलबर्ग के द्वारा प्रस्तावित निम्नलिखित चरणों में से प्राथमिक विद्यालयों के बच्चे किन चरणों का अनुसरण करते हैं? तो किन चरणों का अनुसरण करते हैं? आज्ञा पालन और दंड उन्मुखीकरण, और ऑप्शन बी वैयक्तिकता और विनिमय विनिमय। कुल मिला के ऑप्शन ए हो जाएगा, ए और बी। ठीक है, इसकी व्याख्या यहाँ पे है, आप देख सकते हैं। कोहलबर्ग के अनुसार प्राथमिक विद्यालयों के बच्चे नैतिक विकास के पूर्व परंपरागत स्तर पर होते हैं। इस स्तर पर बच्चे आत्मकेंद्रित निर्णय लेते हैं, उनमें दंड तथा आज्ञा पालन अभिमुखता होती है, यांत्रिक सापेक्ष अभिमुखता और वैयक्तिकता तथा विनिमय की भावना होती है। ठीक, अब हम अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर बीस, क्वेश्चन नंबर बीस को देखेंगे बहुत ही ध्यान से। ठीक, एक विद्यार्थी कहता है उसका दादा आया है। एक शिक्षक होने के नाते आप आपकी प्रतिक्रिया होनी चाहिए। आपकी प्रतिक्रिया क्या होनी चाहिए? अच्छा, आपके दादाजी आए हैं, यही राइट आंसर हो जाएगा। वह सम्मान के साथ बोल रहा है शिक्षक, और शिक्षक का यही धर्म होता है कि सम्मान के साथ बोले।
इसकी व्याख्या देखेंगे, कुछ समझ में आएगा। बच्चे अनुकरण द्वारा सीखते हैं, वे शिक्षक के सही गलत सभी तरीकों का अनुकरण करते हैं। शिक्षक होने के कारण अभिभावकों के प्रति सम्माननीय शब्दावली का प्रयोग करना आपका एक उत्तरदायित्व है। अतः आप कहेंगे अच्छा आपके दादाजी आएंगे। ठीक है, जो हमने बताया वही है। फिलहाल अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 21, डैश के अलावा निम्नलिखित घटना वृत्तांत रिकॉर्ड की विशेषताएं हैं। ठीक, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी हो जाएगा, यह व्यवहार का व्यक्तिनिष्ठ साक्ष्य है और इसलिए यह शैक्षणिक क्षेत्र के लिए प्रतिपुष्टि फीडबैक उपलब्ध नहीं कराता। के अलावा निम्नलिखित घटना वृत्तांत की रिकॉर्ड विशेषताएं हैं। ठीक है, यही विशेष। <coughs> अब हम क्वेश्चन नंबर 22 देखेंगे। क्वेश्चन नंबर 22 है, मिश्रित आयु वर्ग के विद्यार्थियों की कक्षा से व्यवहार रखने वाले शिक्षक के डैश का ज्ञान सर्वाधिक महत्वपूर्ण है। क्या महत्वपूर्ण है? विकासात्मक अवस्थाओं का, विकासात्मक अवस्थाओं का। ठीक, अब हम अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर है दोस्तों आपका क्वेश्चन नंबर 23, प्रतिभाशाली बच्चे हैं, प्रतिभाशाली बच्चे बिना किसी सहायता के अपने सामर्थ्य का पूर्ण विकास करते हैं। राइट आंसर ऑप्शन ए। अगला क्वेश्चन देखेंगे, क्वेश्चन नंबर 24, संकल्पनाओं की व्यवस्थित संकल्पनाओं की व्यवस्थिति प्रस्तुति विकास के निम्नलिखित किन सिद्धांतों के साथ संबंधित हो सकती है? तो किस सिद्धांत के साथ? विकास सापेक्ष रूप से क्रमिक होता है, विकास सापेक्ष रूप में क्रमिक होता है। अब हमारा क्वेश्चन नंबर 25 है, शिक्षा का अधिकार अधिनियम 2009 के क्रियान्वयन के पाठ पर पाठ कक्षा कक्ष। ठीक है, क्वेश्चन नंबर हम 25 को देखेंगे दोस्तों। 25 विद्यालय के बाद, यहाँ पर शिक्षा का अधिकार अधिनियम 2009 के क्रियान्वयन के बाद, क्रियान्वयन के बाद कक्षा कक्ष, यह प्रश्न हो गया। इसका राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, आयु के अनुसार अधिक समाजीय समजातीय है, आयु के अनुसार अधिक समजातीय है। ठीक, अब हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 26, बाल केंद्रित शिक्षा का समर्थन निम्नलिखित में से किस विचारक द्वारा किया गया? बाल केंद्रित शिक्षा का समर्थन निम्नलिखित में से किस विचारक द्वारा किया गया? तो जॉन ड्यूई विचारक द्वारा किया गया है। राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। ठीक, <coughs> नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रतिभाशाली बच्चों के संदर्भ में संवर्धन का अर्थ क्या है? संवर्धन का अर्थ है दोस्तों ऐसे विद्यार्थियों को वर्तमान स्तर ग्रेड को छोड़कर अगले उच्च ग्रेड में प्रोन्नत कराना। ठीक, इसकी व्याख्या हो गई, आप देख सकते हैं। अब हम अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 28, एकल अभिभावक वाले बच्चे को पढ़ाते समय शिक्षक को शिक्षक को क्या होना चाहिए? ऑप्शन बी राइट आंसर, इस तथ्य को अनदेखा करना चाहिए और ऐसे बच्चे के साथ अन्य बच्चों के समान व्यवहार करना चाहिए। अब हम क्वेश्चन नंबर, इसकी व्याख्या हो गई। अब हम क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस उनतीस हो गया दोस्तों, क्वेश्चन नंबर उनतीस है, प्रतिभाशाली विद्यार्थियों के लिए निम्नलिखित में से कौन सी गतिविधि सर्वाधिक उपयुक्त है? तो कौन सी गतिविधि सर्वाधिक उपयुक्त है? दी गई संकल्पनाओं के आधार पर मौलिक नाटक मौलिक नाटक लिखना। ठीक है, राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। ये रही व्याख्या। और इस सब्जेक्ट, इस सेशन का लास्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर तीस, शारीरिक गतिक बुद्धि रखने वाले बच्चे की आंतरिक अवस्था निम्नलिखित में से कौन सी हो सकती है? अंतिम अवस्था, अंतिम अवस्था पूछा है। शल्य चिकित्सक, यह अंतिम अवस्था हो सकती है। ये रही व्याख्या। आप व्याख्या देख सकते हैं। शरीर गतिक बुद्धि से तात्पर्य शारीरिक गति पर नियंत्रण करने व उसमें प्रवीणता लाने की क्षमता होती है, इसीलिए इस प्रकार की बुद्धि रखने वाले बच्चे की अंतिम अवस्था शल्य चिकित्सा हो सकती है। राइट आंसर ऑप्शन ए। ठीक है, तो वीडियो कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताइएगा दोस्तों। अब हम आपसे कल मिलेंगे नेक्स्ट प्रैक्टिस सीरीज चार पे। ठीक है, तो प्रैक्टिस सीरीज थ्री खत्म हुआ, प्रैक्टिस सीरीज चार कल आपके साथ लेके आएंगे। ठीक है, और डिस्कस करेंगे। तो वीडियो को पूरा पूरा देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों। Thanks for watching.